दोस्तों, काफ़ी ऑनलाइन सर्च करने के बाद मैंने एक power bank मंगाया है और इसको यूज़ करा है काफ़ी दिनों तक। और अब जो मैं अपना रिव्यू दूँगा कि ये इतने दिनों में कैसा चला है, कितना टाइम लगता है इस power bank को खुद चार्ज होने में और बाकी कितने डिवाइसेस को ये चार्ज कर पाता है, फास्ट कर पाता है कि नहीं, सारी चीज़ें आपको बताऊँगा। आपको अलग से भी कुछ जानना होना इसके बारे में तो चैनल को सब्सक्राइब करके कमेंट ज़रूर करना। सारे सब्सक्राइबर्स के कमेंट का रिप्लाई हम ज़रूर करते हैं। बॉक्स के साथ में ना जो काम की चीज़ है वो एक ही आप यहाँ पे देख सकते हो, वो ये type C cable. Type C के अलावा जो पहले वाले जो यूएसबी केबल होते थे ना, उससे भी आप अपने डिवाइसेस को चार्ज कर पाओगे इस power bank की मदद से। बाकी मैं आपको बता दूँ, आप जब भी कोई power bank ख़रीदो दोस्तों तो आप एक ब्रांडेड power bank ख़रीदो जिसके ऊपर जो है सर्टिफिकेट रहता है बीआईएस वगैरह का, जो कि सेफ्टी स्टैंडर्ड रहता है, ताकि बहुत सारे जो power bank होते हैं ना वो फटते हैं दोस्तों। आप जो है ऑफलाइन मार्केट से कोई भी लोकल power bank मत लेना, इसके अंदर बैटरी क्योंकि काफ़ी ज़्यादा होती है तो रिस्क रहता है इसके ऊपर, तो आप एक ब्रांडेड power bank ही लेना। बाकी यहाँ पे पोर्ट्स मैं आपको दिखा दूँ, चार पोर्ट्स हैं। ये जो साइड में दो पोर्ट्स हैं ना, इनसे आप इस power bank को चार्ज कर सकते हो। और टाइप सी वाला जो पोर्ट है, इससे कोई type C to type C वाला जो चार्जिंग होता है उसके लिए कोई और डिवाइस को भी चार्ज कर पाओगे। अभी जो इस power bank को खुद को चार्ज होने में पाँच से छः घंटे लग जाते हैं। मेरा आई क्यू का एक सिक्सटी फाइव वोट का चार्जर है, उससे मैंने इसको चार्ज करा था तो साढ़े चार से पाँच घंटे लग गए थे। नॉर्मल चार्जर से आप मान के चलो इस power bank को खुद को चार्ज होने में पाँच से छः घंटे तो लग ही जाएँगे। अब power bank को तो आप इतना टाइम दे ही सकते हो क्योंकि वो कोई फ़ोन नहीं है। बाकी फ़ोन को चार्ज होने में कितना टाइम लगता है आप यहाँ पे देख सकते हो। ये मेरा रियलमी सेवन फ़ोन है जो कि तैंतीस वोट की फास्ट चार्जिंग को सपोर्ट करता है और ये फास्ट चार्ज हो रहा है। मैंने एक वन प्लस वाला फ़ोन भी चेक करा, लेकिन जो मेरा I Q neo six है ना, जो पैंसठ वोट की फास्ट चार्जिंग को सपोर्ट करता है, वो फास्ट चार्ज नहीं हो रहा था, वो स्लो चार्ज हो रहा था। अभी आपको बताऊंगा कितनी बार आप अपने फ़ोन को चार्ज कर पाओगे। फ़िलहाल यहाँ पे देखो, ये जो टी डब्ल्यू एस है ना, ये टाइप सी को सपोर्ट करता है चार्ज होना, और ये चार्ज हो रहा है। और ये वाला जो टी डब्ल्यू एस है, इसके अंदर पुराना वाला यू एस बी, जो पहले यू एस बी आते थे फ़ोन चार्ज करने में, वो वाला चार्जर लगता है, और ये भी चार्ज हो रहा है अच्छे से। अब आपको मैं बता दूँ, अगर आपका फ़ोन पाँच हज़ार एम एच का है ना, तो मान के चलो तीन बार तो उसको ये फुल चार्ज कर ही देगा, क्योंकि बीस हज़ार एम एच है दोस्तों ये। लेकिन आपने साइंस में अगर स्कूल में पढ़ा हो तो कुछ एनर्जी इधर उधर वेस्ट हो जाती है, तो वही वाली चीज़ें हैं थोड़ी सी। बाकी आप तीन से साढ़े तीन बार आप मान के चलो कि आप अपने फ़ोन को चार्ज कर लोगे। प्राइसिंग की बात करें तो 2024 के शुरू में मैंने इसको जो है पंद्रह सौ रुपये का फ़्लिपकार्ट से परचेज किया था। प्राइसिंग ऊपर नीचे होती रहती है। मैंने इसको ट्राई कर रखा है, ट्राइड एंड टेस्टेड है मेरे लिए, तो ये आप इसको यूज़ कर सकते हो। कुछ भी जानना हो ना इसके बारे में तो कमेंट ज़रूर करना, सारे सब्सक्राइबर्स को हम रिप्लाई करते हैं।